हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं general properties of ionic compound. So ionic compound सबसे पहले हार्ड होते हैं, क्रिस्टलाइन होते हैं। तो सबसे पहला क्या है, ionic compound जो होते हैं वो बहुत ही हार्ड होते हैं और सॉलिड स्टेट में होते हैं। ऐसा क्यों दोस्तों? ऐसा इसलिए क्योंकि इन लोगों के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो पॉजिटिव चार्ज से नेगेटिव चार्ज के बीच में होता है। और हम लोग जानते हैं कि जब अट्रैक्शन पॉजिटिव से नेगेटिव के बीच में होता है तो जो आयंस बनते हैं, जो बॉन्ड बनता है वो बहुत ही स्ट्रांग होता है, जिसके कारण ये हार्ड होते हैं। ionic compound ब्रिटल होते हैं, इनको हम लोग पीसेज में ब्रेक कर सकते हैं प्रेशर को अप्लाई करके। इंटर मॉलिक्यूल्स जो इसके बीच में होते हैं उनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होता है, जिसके कारण बहुत ही ज़्यादा एनर्जी चाहिए रहती है इसको ब्रेक करने के लिए। इसके लिए इसका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट दोनों ही बहुत ज़्यादा हाई होता है। ionic compound जो होते हैं वो वाटर सॉल्यूबल होते हैं और ionic compound जब सॉलिड स्टेट में हैं तो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करते हैं। तो ये थी कुछ प्रॉपर्टीज़ ionic compound की, ऐसे ही आप लोग याद कर लें।